वो रहता है भारत में, उसका नाम है अर्नब गोस्वामी। उसको भारत में मौजूद इंतहा इंतहा पसंद हिंदुओं का तबका बहुत एहतराम की निगाह से देखता है, लेकिन उसके अलावा हर ज़ी शऊर शख्स, हर बा बाअक़ल इंसान उससे दूर भागता है। अर्नब गोस्वामी भारत में मशहूर है तो सिर्फ अपनी जहालत की वजह से, और काबिल तरस बात यह है कि वो अपनी जहालत को ही अपने लिए तमगा समझता है। अर्नब जिसकी शक्ल हो या बात, दोनों ही जहालत का अक्स हैं। उसकी जहालत की एक झलक आपको दिखाते हैं, जरा पहला क्लिप चलाइएगा रजा। आपने क्लिप देखा, क्या ये आपको किसी नॉर्मल शख्स का अंदाज़े गुफ्तगू लगता है? मेरा आपसे सवाल है देखने वालों से। अगला बंदा जो मेहमान है उसको हार्ट अटैक होते होते रह गया होगा, मैं यकीन से कहती हूँ कि अचानक अर्नब की दुम पर आखिर किसने अपना पैर रख दिया। वो बेचारा पहले अपना पैर देखेगा, कहीं उसी ने तो गलती से इस जाहिल एंकर की दुम पर अपना पाँव तो नहीं रख दिया कि इसकी दुम दब गई। उसके बाद इसकी बात सुनेगा। ये जिस चैनल पर भी होता है, जिस चैनल पर भी जाता है, इसका एक ही एजेंडा होता है, सिर्फ और सिर्फ जहालत का फरोग। हर सहाफत का तालिब इल्म जानता है कि जब आप किसी मेहमान को अपने प्रोग्राम में दावत देते हैं तो उससे पाँच मिनट का सवाल नहीं करते, बल्कि उसको ज़्यादा वक्त देते हैं। ये उस मेहमान का हक भी होता है जो अपना टाइम निकाल के आपके प्रोग्राम में आया, बोलने के लिए आया ना, ज़ाहिर बात है आपको सुनने के लिए तो नहीं आया। आप उस मेहमान को बोलने का मौका देते हैं, खुद तजियाकार बन के नहीं बैठ जाते कि सवाल भी खुद पूछ लिया, जवाब भी कुछ खुद दे दिया, तो मेहमान को बुलाया क्यों? आप उस मेहमान को अपनी बात मुकम्मल करने का मौका देते हैं ना। कोई भी नॉर्मल शख्स खुद से उसकी बात नहीं काट देते, उसको बोलने का इतना ही शौक है तो भाई अपने प्रोग्राम में किसी मेहमान को बुलाते क्यों हो? ये अखलाकियात के तकाजे भी पूरे नहीं कर पाता। और बात यहाँ तक नहीं है, ये इसकी नौकरी है, यही इसका काम। चुन चुन कर मुसलमान मेहमानों को बुलाता है, उनके सामने पाकिस्तान को गालियां देता है, उनके अकीदे को निशाना बनाता है, उन भारतीय मुसलमानों को पाकिस्तानी साबित करने की कोशिश करता है, उनको बेइज्जत करता है और फिर उनसे बेइज्जत हो भी जाता है। ये जहालत का पैकर ना किसी की बात सुनने को तैयार होता है, ना किसी की बात इसे समझ आती है। अगला क्लिप जरा देखिए क्या कह रहा है जाहिल इंसान। सिखों के खिलाफ ऑपरेशन ब्लू स्टार क्या पाकिस्तान ने किया था? मैं आपसे पूछती हूँ, गोल्डन टेम्पल पर हमला क्या पाकिस्तान ने किया था? खालक रसाई दी है। ये जाहिल इब्ने जाहिल, ये जाहिल इब्ने जाहिल क्या कह रहा था कि पाकिस्तान ने सिखों को मारा। कोई एक सिख पाकिस्तान का दिखा दो जो तुम्हारी बात को अर्नब गोस्वामी इंडोर्स करे।
खुद भारत में जितने सिख हैं वो भारतीय हुकूमत, भारतीय फौज और अर्नब गोस्वामी को आए रोज गालियां निकालते हैं, लेकिन अर्नब अंधा है, अर्नब गोस्वामी झूठा है, अर्नब गोस्वामी बेगैरत है, अर्नब गोस्वामी गैरत से आरी शख्स है। ये समझता है कि भारत में सबसे काबिल शख्स ये है, भारत का सबसे मुहिब्बे वतन शहरी शायद ये अर्नब गोस्वामी, ऐसा अर्नब को महसूस होता है। भारत का सबसे जांबाज सिपाही अर्नब अर्नब को समझ बैठा है। ये जरा क्लिप देखिए। अब यकीन जानिए, देखने के बाद मैं यही कहूंगी कि भारत में तो न्यूज़ चैनल्स पर भी शायद सास बहू का झगड़ा ही चल रहा होता है। ये था इस अर्नब का, जाहिल इंसान का अपने मेहमान से बात करने का तरीका, जो कि ना सिर्फ एक भारतीय शहरी है बल्कि वकील भी है, और इसको ये बोलने का मौका नहीं दे रहा था। ना सिर्फ मौका नहीं दे रहा था बल्कि मुसलसल एक ही राग अलापे जा रहा था, एक ही राग अलाप रहा था। और सॉरी टू से, मतलब इससे भी ज़्यादा क्या कहूँ कि इसी अंदाज को, यानी जो ये कर रहा था, इस अंदाज को, इस जहालत को, इस गैर मयारी गुफ्तगू को ये शख्स अपनी अचीवमेंट समझता है, बहुत बड़ी अचीवमेंट। ये ज़रा अगला क्लिप देखिए। यह है भारत में मुसलमानों का हाल। मुसलमानों की अपनी शनाख्त, अपनी पहचान, उनकी हुब्बुल वतनी वतनी सब सवालिया निशान हो चुकी है। ये कायनात की पस्त तरीन मखलूक जिसका नाम अर्नब गोस्वामी है, ये जिंदा मिसाल है इस बात की कि ये भारतीय media भी यरगमाल बन चुका है। भारतीय media वही बयानियां बेच रहा है जो मोदी हुकूमत चाहती है, और उसके मोहरे अर्नब गोस्वामी जैसे किराए के सहाफ़ी हैं, किराए के सहाफ़ी जिन्होंने मुसलमानों को अपने प्रोग्राम्स में बुलाकर उनको जलील करना होता है, उनको रुसवा करना होता है। घटिया आदमी अर्नब गोस्वामी, तुम्हें अपना भारत नजर नहीं आता? तुम्हें उसी भारत में रहने वाला मुसलमान दिखाई नहीं देता? बहुत बड़े सहाफी बनते हो ना तुम अर्नब गोस्वामी, मैं तुमसे मुखातिब हूं, तुम्हारी सहाफत तुमसे तकाजा करती है, बताओ कि मकबूजा कश्मीर में क्या हो रहा है। तुम्हारी सहाफत तुमसे तकाजा करती है, बताओ भारत ने मकबूजा कश्मीर में फौज की तादाद आखिर क्यों बढ़ा दी? दिखाओ दुनिया को कि भारत मकबूजा कश्मीर में मुसलमानों का कत्ले आम कर रहा है। मुसलमान छोड़ो, इंसान ही समझ लो। बताओ आसाम में मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है? बताओ कि क्यों नक्सलाइट्स भारत में अपनी आजादी की जंग लड़ रहे हैं? बताओ कि आज मुसलमानों की ना दर्सगाहें महफूज हैं, ना इबादत गाहें महफूज हैं। बताओ कि पुलिस के बाद अब आर एस एस के गुंडे मुंह पर नकाब डाले मुसलमानों की यूनिवर्सिटीज में आ जाते हैं और तालिबात पर तशद्दुद शुरू कर देते हैं। क्यों नहीं बताते? जिनको तुम्हारी भारतीय पुलिस तहफ़्फ़ुज़ भी देती है, बताओ उन गुंडों को जो तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है वो तहफ़्फ़ुज़ भी दिखाओ। ये बताओ कि तबरेज़ को क्यों मारा गया था?
बताओ कि मुसलमानों से जबरदस्ती जय श्री राम के नारे लगवाए जाते हैं। बताओ अपने प्रोग्राम में वो नारे सुनाओ। बताओ कि तुम्हारे सूबे का एक वजीर आला कहता है कि मुसलमानों की औरतों को अगवा करो और उनकी इस्मत दरी करो। क्यों नहीं बताते अपने प्रोग्राम में? बताओ कि तुम लोगों ने अपनी पार्लियामेंट से मुसलमानों के खिलाफ वो बिल मंजूर करवाया जिसकी वजह से आज पूरे भारत में मुजाहरे हो रहे हैं। क्यों नहीं बताते घटिया शख्स अर्नब गोस्वामी? बताओ कि मोदी ने गुजरात में हजारों मुसलमानों का कत्लेआम किया, क्यों बताने से कासिर हो? बताओ, दिखाओ अपने प्रोग्राम में कि उसी मुसलमानों के कातिल को तुम लोगों ने अपना वजीर आजम कैसे बनाया। बताओ कि भारत भारत के दो जहाज पाकिस्तान ने सत्ताईस फरवरी को मार गिराए थे। बताओ कि तुम्हारी सर्जिकल स्ट्राइक जाली थी। झूठ बोलता है तुम्हारा मोदी, झूठ बोलती है तुम्हारी भारती सिन्हा, झूठ बोलता है तुम लोगों का media. और तुम तुम्हारा पाकिस्तान में तीन सौ लोगों को मारने का झूठा था। मानो इस बात को कि झूठे हो तुम लोग, झूठ बेचते हो तुम लोग। बताओ कि कुलभूषण यादव भारतीय नेवी का हाजिर सर्विस ऑफिसर था, क्यों नहीं बताते घटिया शख्स अर्नब गोस्वामी? क्यों नहीं बताते सच? क्यों बेचते हो झूठ? खुद को सहाफी कहते हो, कहां के सहाफी हो भाई तुम? कैसे सहाफी हो तुम? वो सच जो आज भारत का बच्चा बच्चा जानता है उसको तुम छुपाने की कोशिश करते हो। यह है तुम्हारी सहाफत। तुम अपने भारत में रहने वाले मुसलमानों के खिलाफ नफरत आमेज मुहिम चलाते हो, यह है तुम्हारी सहाफत। जहर उगलते हो मुसलमानों के खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ, यह है तुम्हारी सहाफत। तुम्हारे किसी प्रोग्राम का मकसद अमन या मुस्बत पैगाम नहीं होता। तुम्हारी किसी एक शो में कोई हेल्दी डिबेट नहीं होती, बल्कि सिर्फ इल्जामात होते हैं। और तुम इस सदी के सबसे बड़े झूठे शख्स हो। ये मैं नहीं कहती सिर्फ, हाँ मैं भी कह रही हूं क्योंकि तुम हो, लेकिन तुम्हारा अपना media तुम्हें झूठ।